हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में वैसे स्टूडेंट जो खासकर अलीगढ़ मुस्लिम सिटी में बीए ऑनर्स के लिए एंट्रेंस एग्जाम देना चाहते हैं, ये जो क्वेश्चन पेपर है वो 2018 में पूछा गया है। इंपॉर्टेंट ये है कि इसका पार्ट वन मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, प्लेलिस्ट में जाकर ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगा। और ये जो होगा पार्ट टू होगा, इस आ, मतलब वन से लेके फिफ्टी तक मैंने इसका अपलोड कर दिया है। फिफ्टी वन से फिफ्टी हंड्रेड तक जो है उसका इस पार्ट में यानी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो चलते हैं डायरेक्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन आपको दिखाएंगे एंड उसके साथ साथ आपको आंसर भी बताया जाएगा। बाकी ये है कि आपको क्वेश्चन के हिसाब से तैयारी करनी है, क्योंकि ऑब्वियसली आप हो सकता है एलेवन ट्वेल्व अच्छे से पढ़ लिए होंगे या लूसेंट भी पढ़ लिए होंगे, बट इन सब में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि क्वेश्चन को लेवल और डिमांड को समझना। तो चलते हैं डायरेक्ट हम क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन पे। मैंने फिफ्टी तक कर रखा है पहले पार्ट में। कह रहे हैं यहाँ पे फिफ्टी वन क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे आते हैं। कह रहे हैं the first principal of Mohammedan Anglo Oriental College was. इसका जो करेक्ट आंसर है that is सी है, एच जी सीडन। एक तो और यहाँ पे ऐड करते, uh, मतलब थोड़ा आपको अच्छे से डीप में जाकर थोड़ा सा नॉलेज लेना पड़ेगा सर सैयद अहमद खां के रिवोल्ट को लेकर और उनके बारे में जो भी चीज़ें हैं, AMU के बारे में भी इवन। सो कह रहा है Sir Syed Ahmad Khan organise the All India Mohammedan Education Conference हुआ था। ये कब हुआ था? हालांकि मेरे ख्याल से ये I think Kolkata में हुआ था, I am not very sure but मुझे ऐसा लगता है। uh, इसका जो करेक्ट आंसर है that is B होगा, 1886। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगर आप सही हैं तो आप कमेंट कर दीजिएगा, लेकिन मैं श्योर नहीं हूँ। कह रहा है Sir Syed went to England in the years. Fifty three का जो करेक्ट आंसर यहाँ पे that is B है। इनका एक बुक है तहजीबुल इखलाक, मेरे ख्याल से वो पूछता पूछा पूछा जाता है उसको उसके बारे में। कह रहा कह रहा है अगला question, Sir Syed foundation founded sorry Sir Syed founded a madrasa at Ghazipur in the year, यानी किस साल फाउंड किए थे। फिफ्टी फोर का जो करेक्ट आंसर है that is a है। इस असल में इनका अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि इनका मेन अप्रोच था जो मॉडर्न एजुकेशन उस पर लोगों को बढ़ावा दिए, मुस्लिम जो लोग हैं मॉडर्न एजुकेशन को अडॉप्ट करें और उस पर आगे आए। अगला क्वेश्चन कह रहे हैं for the first time the Quran was translated into Urdu. इसका जो करेक्ट आंसर है फिफ्टी फाइव का that is D, Shah Rafiuddin. एक बात और ऐड कर दें कि एक और बुक है असबाब अस, असबाबत बगावत हिंद, आखिर असबाब बगावत हिंद है, उसके बारे में भी पूछा जाता है तो वो भी आप देख लीजिएगा। तो अभी जो है मैंने फिफ्टी फाइव देखा, अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहे हैं फतवा आलमगीरी is based on, फतवा आलमगीरी जो था वो किस बेस पे था? इसका जो करेक्ट आंसर है that is Hanafi school of law. अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहे who got constructed the Buland Darwaza, Buland Darwaza इनमें से कौन बनवाए थे वो आपसे पूछा जा रहा है। तो फिफ्टी सेवन का जो करेक्ट आंसर है that is सी, अकबर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है Amir Khusrau was the Persian court poet, किसके टाइम में था अमीर खुसरू? तो इसका जो करेक्ट आंसर है that is fifty eight का सी, अलाउद्दीन खिलजी। एक तो ये कि अलाउद्दीन खिलजी के बारे में भी, जलालुद्दीन खिलजी और गयासुद्दीन तुगलक से अच्छे से पढ़ लीजिएगा, और बलबन के बारे में भी। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपको दिल्ली सल्तनत के रूलर के बारे में बताना है जिन्होंने सेंट्रल एशिया में जाकर अटैक किया था, तो उसका आप बता दीजिएगा सेंट्रल एशिया तक में जाकर, बाकी हम आपको बाद में बता देंगे, लेकिन यह कि पूछा जाता है। Qadiriya order was establish in India under Mughal बाज, फिर मतलब कादरिया ऑर्डर जो है वो इस्टेब्लिशमेंट किसके मुगल काल में हुआ था? तो 59 का जो करेक्ट आंसर यहाँ पे that is A Abdul Qadir Jilani. Next question पे आते हैं, कह रहे Qutubuddin Aibak was the slave of, Qutubuddin Aibak किन के स्लेव थे वो पूछा जा रहा है। सो 60 का जो करेक्ट आंसर यहाँ पे that is B Mohammad Ghori. Next question पे आते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहा है the author of the book the ministry of utmost happiness, इसका जो करेक्ट आंसर है, देखिए एक तो मैं फाइनल कर दूँ अरुंधति रॉय के बारे में जो जो, जो भी रिसेंट में बुक वगैरह लिखे उसको देख लीजिएगा। 61 का जो करेक्ट आंसर है that is सी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है which of the following is a constitutional body, इनमें से कौन जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज़ है, मतलब कौन सी, मतलब वो उसको हटाया नहीं जा सकता है या नॉर्मली उसको ऐसे मतलब ऐसे हटाया नहीं सकता या उसको रद्द नहीं किया जा सकता है जल्दी। तो 62 का जो करेक्ट आंसर है that is D finance commission. और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कह रहा है which of the following is not correctly match, इनमें से कौन जो है वो करेक्ट मैच नहीं, जैसे एक तो मिडनाइट चिल्ड्रन है किनके द्वारा लिखा गया, बुक्स है एंड उसके ऑथर्स है। तो 63 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is discovery of India जो है ये सुभाष चंद्र बोस के द्वारा नहीं लिखा हुआ बल्कि किसी और के द्वारा लिखा गया है, जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कह रहे every ten years December is celebrated, मतलब टेन दिसंबर को क्या मनाते हैं। 64 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा वर्ल्ड ह्यूमन राइट्स डे। एक तो ये कि यूएन का जितने बॉडीज है उसको देख लीजिएगा, कोशिश करेंगे उस पर एक सेपरेट लेक्चर लाकर आपको प्रोवाइड कराया जाए। कह which of the following is is an elected office, इनमें से कौन जो है एक इलेक्टेड ऑफिस है। तो 65 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is D speaker of the Lok Sabha. और अब आते हैं क्वेश्चन नंबर पे सिक्सटी सिक्स पे, कह रहे हैं who built G T road, G T road इनमें से कौन बनाए थे उसके बारे में पूछा जा रहा है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये सिक्सटी सिक्स का that is D होगा शेर शाह सूरी। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन कह रहे हैं Martin Luther leader of the Protestant movement was and, मतलब ये कहाँ के थे वो आपसे पूछा जा रहा है। सिक्सटी सेवन का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is D German. Next question पे आ रहे हैं, कह रहे M R I stand for, M R I I think मेरे ख्याल से टेंथ में ये है, साइंस का टॉपिक है ये। सिक्सटी एट का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर है that is A magnetic resonance imaging. Next question पे आ रहे हैं, कह रहे हैं which planet is known as green planet, green planet इनमें से कौन जाए। तो ये है कि सोलर सिस्टम में बहुत अच्छे से डीप में पढ़ लीजिएगा थोड़ा कि किसको कौन सा प्लेनेट बोला बोला जाता है, कौन ब्लू प्लेनेट है, कौन इवनिंग प्लेनेट है, ये सब देख लीजिएगा। तो सिक्सटी नाइन का यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है that is C है यूरेनस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्या रहा है common name of sodium carbonate, seventy का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is सी होगा वॉशिंग सोडा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन पे, कह रहा है the first railway telegraph and postal system in India was introduced by, seventy one का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is a होगा लॉर्ड डलहौजी। और आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, कह रहा है the council of minister is collectively responsible to, seventy two का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is सी होगा लोकसभा। और ऑब्वियसली जो भी मिनिस्टर्स होते हैं वो लोकसभा में रिस्पॉन्सिबल होते हैं।
मेरे ख्याल से इसका दूसरा और भी आंसर हो सकता है। चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कह रहा है the book Gitanjali was author by, मतलब किनके द्वारा लिखा गया है। सो 73 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is D होगा, रविन्द्रनाथ टैगोर। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहा है do or die slogan was given by, मतलब करो या मरो का स्लोगन किनके द्वारा, तो आप जानते ही है। कुछ कुछ क्वेश्चन थोड़ा ईजी दिख जाएंगे, लेकिन ये कि हर साल थोड़ा सा पैटर्न बदल रहे हैं, बदल नहीं रहे बट चीज़ें थोड़ा सा हाई ऑर्डर किया जा रहा है। 74 का करेक्ट आंसर होगा that is सी होगा, महात्मा गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहे which of the following books was written by Sir Syed Ahmad Khan, इनमें से कौन? तो ऑब्वियसली uh, इसमें जो इसका जो करेक्ट आंसर है 75 का that is D होगा, असर उस संदीद, सनदीद करके नाम होगा मेरे ख्याल से। अगला क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहा है which of the following disease not cause by fungi, fungi कह लीजिए, मतलब इनमें से कौन सा बीमारी फंगी के द्वारा नहीं होती है, फंजाई के द्वारा नहीं होता है। सो 76 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर है that is amoebiasis. Next question पे आ रहे हैं। कह रहा है Halimah Yacob become the first female president of. 77 का जो करेक्ट आंसर है that is सी है, सिंगापुर। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कह रहे हैं Mahmud Begada was the ruler of. 78 का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is Gujarat. Next question पे अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 79 पे। कह रहा है the Indian standard time is ahead of Greenwich mean time, मतलब कितने, जैसे अभी हम लोग जो टाइमिंग जो मेजर करते हैं वो I S T से कितना आगे, ये मतलब पहले है। 79 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा, करेक्ट आंसर इसका ए होगा, 5 आवर्स 30 मिनट्स। एक is known as. 80 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is B, Mercalli scale, qualitative scale which is based on destruction, मतलब अर्थ का मेजर करता है कितना डिस्ट्रक्शन वो फ्रीक्वेंसी के बारे में। अगला क्वेश्चन पे आ रहा है which of the following following is incorrectly match, इनमें से कौन जो इनकरेक्ट मैच हो रहा है। ऑब्वियसली ये तो रेवोल्यूशन है, कौन किससे रिलेटेड है वो, तो येलो जो है ना, ये येलो I think इससे नहीं है, मेरे ख्याल से आयल से है जी, तो पहले ही इनकरेक्ट है। तो 81 का जो करेक्ट आंसर है that is a होगा। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। देखिए थोड़ा सा ग्रे जो है फर्टिलाइजर सही, गोल्डन फाइबर्स, जूट, मतलब कलर उस कलर मैच करता है। जैसे अगर पानी के कलर देखें थोड़ा बहुत ब्लू होता है, तो इसलिए ब्लू रिवोल्यूशन जो है वो ये फिश जो आता है वो ब्लू रिवोल्यूशन के अंदर में आता है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहा है the famous Persian poet Amir Khusrau live in the court of. 82 का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is a होगा, अलाउद्दीन खिलजी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। कह रहे first English newspaper in in India, सबसे पहला जो न्यूज़पेपर इंग्लैंड में इंडिया में जो आया था वो ऑब्वियसली बंगाल गैजेट आया था। ये हिंदी में भी था और इंग्लिश में भी था। अगला क्वेश्चन पे आ रहे कह रहे who won the Sahitya Akademi award, मतलब किन्होंने जीता है साहित्य अकेडमी अवार्ड 2070 का इन इंग्लिश लैंग्वेज। 84 का यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is a Momang Dai. Next question पे आते हैं। क्या रहा है यहाँ पे which city of India was declare as the world heritage city at the at the first at the forty first session UNESCO world world heritage committee meeting in Poland. भाई साहब इतना कहानी कहने की क्या जरूरत था, बस डायरेक्ट पूछ लेते। सो 85 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर है that is a होगा अहमदाबाद। मतलब बड़ा सिंपल ये कि इंडिया में लोकेशन है that is Ahmedabad, उसको एज ए यूनेस्को का वर्ल्ड हेरिटेज सेलेक्ट किया गया है। बस इतना ही था। खैर आते हैं अगले क्वेश्चन पे। कह रहा है जीपीएस स्टैंड फॉर, मतलब जीपी का, जीपीएस का फुल फॉर्म बताना है, ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम, डी जो है करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन पे आ रहे हैं, कह रहे who wrote the Shahnama, अब इसलिए जानते होंगे इसका जो correct answer that is B Firdausi. Next question पे आते हैं, कह रहा है यहाँ पे Amir Khusro was associated with, Amir Khusro किससे एसोसिएटेड थे? इनके ये ऑप्शन डी जो करेक्ट आंसर होगा शेख निजामुद्दीन औलिया, और ये इनके टीचर गुरु भी कह लीजिए, टीचर भी थे शेख निजामुद्दीन औलिया, अमीर खुसरो के टीचर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ रहे हैं, कह रहे captain William Hawkins visited the court of, ये जो विजिट किए थे ये ऑप्शन सी एटी नाइन का जो होगा वो that is सी होगा जहांगीर कोर्ट में। देखिए ये अकबर के टाइम में ना जॉन माइल्ड हेल करके ऐसा था, जॉन जॉन माइल्ड हेल वो विजिट किया था। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, कह रहा है the copper coin issue by Iltutmish was known as, Jital के नाम से जाना जाता था, जीतल था और हाँ जीतल ही था। नाइन्टी का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is सी होगा, जीतल। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, नाइन्टी वन का रहा है, बहुत आसान क्वेश्चन है, permanent settlement in Bengal was introduced by, देखिए यहाँ पे चार मतलब एटलीस्ट तीन से चार system sorry revenue system adopt किया गया था। पहला परमानेंट हो गया, then रैयतवारी हो गया, then Mahalwari system हो गया। रैयतवारी जो सिस्टम है वो थॉमस मुनरो, और महलवारी सिस्टम जो है हॉल्ट मैकेंजी करके था। और इसका जो करेक्ट आंसर होगा नाइन्टी वन का that is आपका डी होगा, लॉर्ड कॉर्नवालिस। क्योंकि ये आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं, ये जो हुआ था, ये जो हुआ था अब मेरे ख्याल से सत्रह सौ तिरानवे के आसपास में हुआ था, सत्रह सौ तिरानवे में ही। और ये वारेन हेस्टिंग्स का जो टाइम पीरियड है अगर देखेंगे तो इसका जो टाइम पीरियड है वो तिहत्तर से लेकर अस्सी के आसपास तक का है, इसके बाद वो चेंज हो गए। लॉर्ड कॉर्नवालिस को ही फादर ऑफ I S भी, आई सी एस भी कहा जाता है। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, कह रहा है fundamental duties were added to the Indian constitution was, ninety two का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is forty second amendment में किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, आर्टिकल अच्छे से देख लीजिएगा। कह रहा which of the following rocks is a sedimentary rocks, ninety three का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is B होगा, कॉन्ग्लोमरेट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है which of the following not a variety of coal, इसमें से कौन जो है वो कोल का वैरायटी नहीं है। ऑब्वियसली लिग्नाइट भी है, बिटुमिनस एंथ्रासाइट पिट है, बट ये ग्रेफाइट नहीं है, तो सी जो होगा वो यहाँ पे सही होगा, मतलब क्वेश्चन के हिसाब से। कह रहा है Prasanta Chandra Maha Mahalanobis was associated with India, India में किससे, मतलब वो किन से नाम से या किससे एसोसिएटेड है वो आपसे पूछा जा रहा है। करेक्ट आंसर जो होगा फाइव ईयर प्लान से, मतलब उनका काफ़ी बड़ा रोल रहा है फाइव ईयर जो प्लान आता है इंडिया में। अगला क्वेश्चन में कह रहा है world earth day is observe on, मतलब वर्ल्ड का अर्थ डे जो है वो कब ऑब्जर्व किया वो आपको बताना है। तो 96 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा that is C twenty two April, बाईस अप्रैल को। अगला क्वेश्चन पे आ रहे हैं, कह रहे E V M stands for, correct answer होगा that is B होगा इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन 97 का। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, कह रहा है who built the famous Shalimar Bagh of Srinagar. एक तो ये कि जे एन के वाला एरिया से जो भी मुगल में रूल किए थे, ये जो भी रूलर रूल किए हैं उसको जरूर देख लीजिए। एक नए क्वेश्चन AMU जरूर पूछता है। चलिए आते हैं, इसका जो करेक्ट आंसर है दैट इज सी जहांगीर। जा मेरे ख्याल से शालीमार बाग ऑफ श्रीनगर ये तो शाहजहाँ शायद जी। इसका जो फाइनली करेक्ट जो आंसर है वो सी ही है, यानी कि जहांगीर है, शाहजहाँ नहीं है। अगले क्वेश्चन पर आना चाहेंगे। कह रहा है before becoming the president of India Ramnath Kovind was serving as the governor of which states. किस स्टेट के ये गवर्नर रह रहे थे जब ये प्रेसिडेंट बने थे तब? तो 99 का करेक्ट आंसर होगा दैट इज डी बिहार। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। कह रहा है who wrote Iliad, Iliad I think ऐसे ही बन रहा हो, तो 100 का जो यहाँ पे करेक्ट आंसर है दैट इज सी होमर। ये हमेशा पता नहीं, अ, मतलब मैं इसके बारे में अवेयर नहीं हूँ, बट ये क्या स्टिल इसके बारे में पूछा जाता है। तो चलिए फाइनल हो गया। इसके साथ ही आने वाले जो भी अपडेट आते हैं उसको लेकर अपडेटेड रहना चाहते हैं तो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लिए। दूसरा, Students Info के द्वारा बी ऑनर्स के लिए Online Coaching चलाया जा रहा है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Contact detail मेंशन, आप ज्वाइन कर सकते हैं। Thank you.